रुज़ानों को पीछे छोड़ कर, exit पोल को पीछे छोड़ कर कि BJP ने जो प्रदर्शन किया है हर्याना वधान सभा चुनाओं में वो काफी जाधा शौकिंग है इसलिए क्योंकि हर तरफ सिर्फ कॉंग्रिस का ही बोल बाला था, लोगों का यही कहना था, हर्याना की जनता का यह कहना था कि इस बार हर्याना में कॉंग्रिस की ही सरकार बनेगी लेकिन आखिर बीजेपी ने ऐसा किया क्या सवाल ये है कि अंदर खाने बीजेपी ने क्या जादू किया कि सारे रुझानों को एक्जिट पोलों को पलट करके रख दिया आज इन सभी चीजों को समझने के लिए हमारे साथ सीनर जोर्निस्ट अनिल आर्या जी है जो कि हर्याना के बारे में सब कुछ बखू भी जानते हैं सर एवीपी लाइफ पे पहले को बहुत-बहुत स्वागत है ये क्या बीजेपी ने ऐसा मंतर फुका लास्ट मॉमेंट में क कि सारे जो नतीजे थे रुझान एग्जिट पोल सारे के सारे उलट हो गए हर्याना मैं ऐसा माना जा रहा था कि इस पार कॉंग्रेस सरकार बनेगी और कॉंग्रेस अच्छी मैज़टी सरकार बनेगी ऐसा नहीं था कि 46 का जो बहुत चाहिए उसी पर टिकेगा ये मान रहे कि सार्ट से उपर सीट साहद कॉंग्रेस लेही लेकिन जो कॉंग्रेस को नुक्सान हुआ सबस्वरा नुक्सान तो हुआ कि जाट वर्सइस नॉन जाट की पिछ है। इससे बहाच्पाब अखwe तो भाजपक की जो बैल्ट है जो जो जाट वर्सिस नौन जाट का दुरी करन हुआ जो ओल्ड रहतक है जिसमें रहतक जजर पर आपका सौनी पजला आता है वहां कॉंग्रेस का जादू चला है यह हुआ है वह जो वोट थी उनको लगा कि अगर फिर वही राज आ गया पहले तुस्रीन दूषी बाध जो श्रड बाद वाला परकरण फ़ब से कॉंग्रेस बड़ा जया जाट था वह काॉंग्रेस के साथ दिखरा था ऐसा जोन जो उत्ट तब एकराद के आपके आप दन जढेबागा कि सेल्जा की वैसे कॉंग्रेस के साथ होगा और सविधान बदनने का मुद्दा जो लुक्सवा में चला और ऐसे शूस थे वह कॉंग्रेस के साथ जाएंगे लेकिन कॉंग्रेस ने पहले तो गोहना और मिर्च पुलाले कान उठाए उठा काल में हुए थे उनका रेक्शन जो बाद में लेकिया उसका कोई फर्क पुला नि इसके साथ और बड़ा मुद्दा रहा वह रार नौक्रियों वाला जो भाश्पा के पक्ष में सबस्वरी बात यह है कि उस सरकार में जो नोक्रिया लगी वह मैरिट के उपर लगी जबकि अब तक आरोप लग दे रहे है क कुलीब शर्मा का जो ब्यान आया उसी यह लगा कि कोटे से नौकर दी जाएंगी तो लोगों में एक मैसेज यह गया खासकर सी एंडी जो क्लास की नौकरिया है कि यह तो अगर राज बदल गया कॉंग्रेस से राज आ गया तो यह नौकरियों में फिर वह गटा ले होंगे तो मुझे लगता है कि इस तमाम ऐसी चीजें थी जिससे कॉंग्रेस को बहुत बली चोट पहुँची है और एक बात यह भी बड़ी जरूरी है इसमें कि कॉंग्रेस के नेताओं का जो चोश था जो उनको अती उससा था या ती उसको कुछ भी कह लिए वो लोग सभा के ब दूसरी से तरफ हम बीजेपी में जब देखते हैं शुरुवाती तोर पर जब टिकेट बटवारा हो रहा था तो कुछ ऐसे नेताओधायक थे जो कि ना खुश थे सबसे पहले हम देख सकते हैं कि रामबला शर्मा ही थी सावित्री जिंदल भी हैं जिनको नहीं मिला टिके बाश्पा के खिलाफ जाना कि जिए बिलकुल भाश्पा ने सबसे पहले नाउंस कि थी और बाद में फिर दीड़े दीड़े प्लान किया था कि जितनी टिक टेम लेट करेंगे उससे हमारे यहां जो विद्रोय कम सहोगा लेकिन जब सेंटिमेंट सेट्स ने हो जिए बिलकुल और यहां चुनाव लड़े हैं तो जहां चुनाव लड़े हैं सब लड़े पल्वल तक लेख लिए करंडलाल आप करंड़ाल लटनागर अप पानीपति ग्रामिन देख लिए महम देख लिए तमाम ऐसी जगह हैं कॉंग्रेस को उसका नुकसान हुआ है तो सब्सक्राइब करना नीचे से लिके ऊपर तक धाचा बना हुआ है जबकि कॉंग्रेस के पाथ परदे सज्द्यक्स है लेकिंड डाउन दालाइन संक्टन नहीं है और संक्टन आज से नहीं पेसे 10-12 साल ते जिस पार्टी का संक्टन नहीं हो उसके वरकर को कैसे मोटिवेट क तो इसके क्या असर देखने को मिल रहे हैं इस चुनाओं में लेकि हर्याना में एंटिन कमबेंसी की बात तु थी जिए दस साल सरकार हो गया और हर्याना में ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोई सरकार तीस से बार रिपीट तरने जा रहे हैं जो अभी तक के रुजान दिख रहे उसका रीजन ये था कि खटर साफ को कार्या पढ़ा लिया है वो लोगों को रास नहीं आ रहे थी उनको वरकर नुंके साथ बात नहीं कर पा रहे थे एक्स एंप नहीं थे जो मासिए के साथ एक प्रविटिशन को मिक्स अना चाहिए वो कहना कहीं गैप ता इस वजे सी ये अगर खटर साब को पहले बदल दिया होता तो और बैटर हो था क्योंकि खटर साफ अफसरों पर डिपेंड थे एक पर्टिक्लर गुरूप था इसमों काम कर रहे थे तो मन्त्र अधायकों की नीच लए थी तो मनायब साब को लाय तो उसलिए गया था और नायब के आने के निशित तोर पर इन चीज़ों पर ब्रेक लगा उन्होंने पार्टी के लोगों से बात की जनता के बीच में के और उन्होंना जो अनॉसमेंट की उस अनॉसमेंट से पब्लिक को लगा नायब सानी को फिर लाय जाए तो शैद बेटर पोजिशन होगी जो पहले दस साल में यही वजय है कि जब 2014 में पूरी तरह से महौल था बाज़पा का जब 47 सीट जीती जीती आज अभी तक की रुजानों में उननंचा सीट पर बाज़पा आगे है बिल्कुल और देखा जाए तो आने वाले समय में महाराश्यों में दिल्ली में और जार्खट में भी विदान जाट ने और वह कुमुनीटी भासपा को पसंद नहीं करती फिर भी अगर तीसरी बार सरकार बना रहे हो तो उससे लगता है कि भाशपा का जादू इस चेत्र में चल रहा है बिल्कुल रुजहाने जो है अभी भी आ रही है लेकिन देख करके रुजहानों को ऐसा ही लग कि बीजेपी हर्याना में बहुमत की सरकार बनाएगी अब कारण क्या है कहां कॉंग्रिस फेल हुई कहां बीजेपी ने बाजी मार ली इस पर पोस्माटरन रिपोर्ट आपके पास जल्द मिल जाएगा आपके पास हाज़र रहेगा लेकिन ऐसे चुनाव से चुड़े रहने क के लिए आपको बीपे लाइव को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना होगा मैं थी आपके साथ आशी सिंहानत